हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम कंप्यूटर के एक इंपॉर्टेंट टॉपिक यानी स्प्रेडशीट को डिस्कस करेंगे। इससे रिलेटेड क्वेश्चन जो पूछे गए हैं प्रीवियस ईयर में और नए क्वेश्चंस जो भी हो सकते हैं आ, उसको यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपका आ, ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो वीडियो को आप ध्यान से देखिएगा ताकि हर चीज़ आपको अच्छे समझ में आ जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, डिस्कशन को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, स्प्रेडशीट में डाटा डैश के रूप में होता है, तो ये टेबल के फॉर्म में होता है, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एक स्प्रेडशीट पृष्ठों का संग्रह जिसे कहते हैं, तो उसे क्या कहते हैं? उसको वर्कबुक कहा जाता है, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा, वर्कबुक। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, एक वर्कबुक में बाय डिफ़ॉल्ट कितनी सीट्स होती हैं? तो तीन होती हैं। आपने देखा होगा जब आप स्क्रीन पर देखते हैं नीचे की तरफ लेफ्ट साइड में तीन जो वर्कशीट खुली होती है, तो यानी इसका हो जाएगा option B. Very very important, ये एग्जाम कई बार एग्जाम में पूछे गए हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, एक्सेल 2003 में कितने कॉलम होते हैं? तो ये होता है 256 कॉलम। ये भी कई बार एग्जाम में पूछा गया है, ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर फाइव है, MS Excel 2003 की रो में आ, में रो की अधिकतम संख्या कितनी होती है? तो अधिकतम संख्या होती है 65,336, यानी ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में कई बार पूछे गए हैं, तो इसको आपको याद रखना है। अगर रो के बारे कॉलम के बारे में पूछता है तो 256 और रो के बारे में पूछता है तो 65,536। अगला है, नेम बॉक्स के दाईं ओर डैश बॉक्स होता है तो फार्मूला बार होता है, ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा, फार्मूला बार। अगला क्वेश्चन है question number seven, M S Excel 2007 में फाइल सेव करने का एक्सटेंशन क्या होता है? यानी जब आप एक्सेल की फाइल को सेव करते हैं तो उसका एक्सटेंशन क्या होता है? तो उसका होता है dot X L S X, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, वर्कबुक को खोलने के लिए फाइल टैब की किस कमांड का प्रयोग करते हैं? तो ओपन कमांड का यूज़ किया जाता है, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है नाइन, एक्सेल में एक नई शीट जोड़ने के लिए शॉर्टकट की क्या है? तो इसमें all plus shift plus F one कर दीजिए या शिफ्ट के साथ एफ एलेवन करते हैं तो ये नई शीट खुल जाती है, तो इसका ऑप्शन डी होगा, ए और बी दोनों सही है। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर टेन है, कोलन यानी जो बिंदी इस तरह का होता है कोलन आ, का प्रयोग निम्नलिखित में से किस लिए किया जाता है? तो सेल रेंज को डिफाइन करने के लिए किया जाता है, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, फंक्शन लगाते समय रेंज देने के लिए किस रेफरेंस ऑपरेटर का प्रयोग किया जाता है? तो कोलन का यूज़ किया जाता है ये सिंबल, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, यहाँ पर देख सकते हैं ये फार्मूला टाइप का बना हुआ है, इस टाइप का क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है। रेंज बी टू से डी ट्वेल्व के लिए सेल रेफरेंस क्या होगा, तो B two colon D twelve लिखा जाएगा, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, सेलेक्ट की गई रेंज में चार्ट बनाने के लिए कीबोर्ड की शॉर्टकट की होती है, तो एफ एलेवन होता है, यानी ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, किसी वर्कबुक में शीट का टॉप, बॉटम, लेफ्ट, राइट आदि सेट करने के लिए डैश टैब का प्रयोग करते हैं, तो मार्जिन टैब का प्रयोग किया जाता है, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, सेव आइकन एक्सेल में two thousand seven oblique two thousand ten में किस टूल बार पर स्थित होता है, तो ये है क्विक एक्सेस टूल बार पर स्थित होता है, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा, quick access bar tool bar sorry. अगला है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, स्प्रेडशीट पर वर्कशीट को अन्य नाम से सेव करने के लिए किस कमांड का प्रयोग किया जाता है, तो सेव एज करते हैं, तो यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा, save as. Question number seventeen है, निम्नलिखित में से किस मेन्यू ऑप्शन द्वारा एक्सेल में टेक्स्ट को कट, कॉपी, पेस्ट, डिलीट करने का प्रयोग किया जाता है, तो ये एडिट मेनू में होता है, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। याद रखिए एक्सेल में इसी तरह के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, जो कि कहाँ पर किस तरह के कमांड होते हैं, यहाँ पर इस तरह क्वेश्चन पूछे जाते हैं, वही सब यहाँ क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहा होगा। अगला है वर्कशीट पर वर्कशीट में डाटा को मैनिपुलेट कराने के लिए ओवरराइटिंग मोड तथा डैश करके है मोड का प्रयोग किया जाता है, तो एडिटिंग का प्रयोग किया जाता है, ओवरराइटिंग मोड और एडिटिंग मोड, तो इसका यानी इसका आंसर हो जाएगा बी, एडिटिंग। अगला है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, कॉलम सी व डी के बीच एक और कॉलम इंसर्ट करने के लिए आप किस कॉलम पर सेलेक्ट करेंगे, तो आप जानते हैं जिस कॉलम पर रखते हैं उसके जस्ट पहले वो कॉलम सेट हो जाता है, यानी ऑप्शन डी हो, यानी होगा बी ऑप्शन, यानी कॉलम डी के सामने रखेंगे। जैसे मान लिया ये सेल सी है और ये है आपका डी, आप यहाँ ऐड करना चाहते हैं कोई चीज़ तो आपको इस पर क्लिक करना होगा, उसके जस्ट पहले आ जाता है ये, तो यहाँ पर कॉलम बी होगा, कॉलम डी होगा, ऑप्शन बी सही है, यानी कॉलम डी के पहले करेंगे और दिए गए क्वेश्चन में ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, आ, संख्या की एंट्री को डैश भी कहा जाता है, तो वैल्यू कहा जाता है, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा, वैल्यू। अगला है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, वर्कशीट में करंट डेट यानी करंट डेट जो होता है आ, को एंटर करने के लिए शॉर्टकट की क्या प्रयोग किया जाता है, तो कंट्रोल के साथ प्लस या आ, की का यूज़ कर देते हैं तो ये आपका हो जाता है करंट डेट एंटर हो जाएगा। अगला है क्वेश्चन नंबर, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। और 22 नंबर क्वेश्चन है, मल्टीपल रो को सेलेक्ट करने के लिए क्या किया जाता है, माउस को दाईं तरफ ड्रैग करते हैं, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा, यानी माउस दबा करके ड्रैग कर देंगे दाईं तरफ तो वो सेलेक्ट होता चला जाएगा। क्वेश्चन नंबर 23 है, जनरल टैब डैश वैल्यू को स्वीकार करता है, तो ये नंबर को भी स्वीकार करता है, टेक्स्ट को भी स्वीकार करता है, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा, ए और बी दोनों। क्वेश्चन नंबर 24 है, एक्सेल 2007 ऑब्लिक 2010 में वर्कशीट को फॉर्मेट करने के लिए डैश ऑप्शन को चुनते हैं, तो सेल स्टाइल्स को चुनते हैं, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 25 है, वर्कशीट की रीनेम करने के लिए, कोई वर्कशीट है उसको रीनेम करना चाहते हैं तो किसका प्रयोग करेंगे, तो री रीनेम शीट का प्रयोग किया जाता है, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 26 है, किसी टेक्स्ट का टाइटल या फेस या साइज बदलने के लिए शॉर्टकट की क्या है, तो कंट्रोल के साथ शिफ्ट दबाएंगे फिर पी दबाएंगे तो ये हो जाता है सेलेक्ट, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 27 है, किसी रो की डाइट बदलने के लिए क्या करते हैं, तो इसमें फॉर्मेट भी यूज़ कर सकते हैं, होम का भी यूज़ कर सकते हैं, यानी ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा, क्वेश्चन नंबर 27 का डी। अगला है क्वेश्चन नंबर 28, 28 में है स्ट्रिंग की लंबाई जानने के लिए डैश फंक्शन का प्रयोग करते हैं, तो लेन फंक्शन का यूज़ किया जाता है, तो यानी हो जाएगा इसका आंसर सी लेन। अगला है क्वेश्चन नंबर 29, MS Excel में सिर्फ डेट जानने के लिए किस फंक्शन का प्रयोग करते हैं, तो टुडे फंक्शन का यूज़ करते हैं, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा, क्वेश्चन नंबर 29 का ए ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 30, MS Excel में भाग का शेषफल ज्ञात करने के लिए आ, किस फंक्शन का प्रयोग करते हैं, तो यहाँ होता है एम ओ डी और ये छोटा कॉलम का यूज़ किया जाता है, तो इसका हो जाएगा आंसर सी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 31, 31 में है एक्सेल में जो है इक्वल का यूज़ किया जाता है काउंट करने के लिए, फंक्शन की का क्या मतलब होता है, तो आ, आ, सेल की नंबर या संख्या संख्या वाली वैल्यू की गिन को गिनता है, काउंट करता है, तो यानी इसका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी सेल की नंबर या संख्या वाली जो वैल्यू है उसको गिनता है। अगला है एक्सेल में किस प्रकार का चार्ट प्रदान किया जाता है, तो इसका बार चार्ट है या लाइन ग्राफ है, पाई ग्राफ है, ये सब यूज़ किया जाता है। तो यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एक्सेल एक पावरफुल स्प्रेडशीट प्रोग्राम है। आ, नीचे दिए गए विकल्प में बताना है आपको एक्सेल फीचर में कौन सा गुण नहीं है पूछा गया है। तो इसका आंसर हो जाएगा डेस्कटॉप पब्लिशन योग्यता नहीं रखता और बाकी सब है, यानी ऑप्शन डी इसका गलत है, तो यही चुनना है, ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। तो इस तरह से MS Excel से संबंधित जो एमसीक्यू क्वेश्चन थे, यहाँ से जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसको हमने डिस्कस किया। I hope आपको समझ में आ गया होगा। पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, अपने सभी दोस्तों में शेयर कर दें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा कैंडिडेट्स को इसके बारे में जानकारी मिल सके। और चैनल को पर आप पहली बार विजिट करें, चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब करके रखें ताकि नए नए अपडेट्स जब भी हम आपके लिए लाएँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे।